बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हमारे किचन में आज बन रही है बिल्कुल ही सिंपल और easiest mutton karahi जो कि बहुत मज़ेदार तैयार होती है। हम इसे शुरू करेंगे। इससे पहले मैं कहूँगी कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि मेरी वीडियो सबसे पहले आपके पास आए। अब मैंने ले ली है एक पतीली। जो कुर्बानी का गोश्त है वो मेरे पास है बकरे का, दुम्बे का है, आप इसकी जगह बकरे का गोश्त भी ले सकते हैं। मैंने लिया है सबसे पहले एक लीटर पानी, उसमें मैंने डाल दिया है तीन किलो गोश्त था, उसे अच्छी तरह धो के डाल दिया है। इसमें दुम्बे का फ़ैट जो है वो मौजूद है, आप चाहें तो आप उसके बगैर भी बना सकते हैं। उसके बाद मैंने इसमें डाल दी है चार बड़े साइज़ की स्लाइस करके प्याज और टमाटर डाल दिए हैं चार बड़े साइज़ के, वो भी स्लाइस करके। अब हम इसमें अपने कुछ मसाले डालेंगे। लहसुन अदरक डाल के मैं दिखाना भूल गई थी, तो दो टेबल स्पून लहसुन अदरक आप इसमें ऐड कर दें। और उसके साथ में हम कुछ मसाले डाल रहे हैं जिसमें है काले मिर्च का पाउडर हाफ़ टी स्पून है, गरम मसाला पाउडर है मेरे पास एक टी स्पून, एक टेबल स्पून है धनिया पाउडर और ज़ीरा पाउडर है हाफ़ टी स्पून, एक टी स्पून है लाल मिर्च का पाउडर और एक टेबल स्पून है मेरे पास कुटी मिर्च का पाउडर। नमक जो है मैं अपने हिसाब से डाल रही हूँ क्योंकि ये दुम्बे का गोश्त है, थोड़ा नमकीन होता है और इसमें फ़ैट जो है उसके हिसाब से आप अपने हिसाब से नमक ऐड कर लें। ये डाल के मैंने कर दिया है इसे मिक्स। मिक्स करने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी दही। दही मेरे पास थोड़ा गाढ़ा है तो इस हिसाब से मैंने डेढ़ कप डाला है। अगर आपके पास गाढ़ा दही नहीं है तो तकरीबन दो कप आप दही डालें इसमें। दही डाल के इसे मिक्स कर दूँगी। अब हमारी सारी चीज़ें डल चुकी हैं और बहुत सिंपल तरीके से मैं इसे बना रही हूँ और बहुत मज़ेदार ये तैयार होती है। मैंने इसे मिक्स कर दिया है। मिक्स करके मैं इसे पकने के लिए रख दूँगी तक जब तक गोश्त गल नहीं जाता। ये तमाम चीज़ें अपना पानी खुद ही से छोड़ेंगी और ख़ुद ही इसी में ये मटन बीफ जो जो भी हमारा गोश्त है वो पकेगा। आप इसे बीफ में भी बना सकते हैं। तकरीबन दो से ढाई घंटे लगे हैं। इसे लो फ्लेम पे मैंने पकाया है, मतलब मीडियम टू लो पे ये बन रहा है। और अब मैं इसे भूनती जा रही हूँ जब इसका पानी खुश्क हो गया है। तो मैंने इसमें ऑयल बिल्कुल नहीं डाला है। अगर आपका फ़ैट वाला गोश्त नहीं है तो आप इसमें ऑयल डाल सकते हैं अपने हिसाब से। मैंने इसमें बिल्कुल ऑयल नहीं डाला है, इसमें जो भी इसका फ़ैट था उसी का ऑयल जो है वो बाहर आया है। ये ऑयल जो है अब मैं इसे भूनती जा रही हूँ। ये अच्छे से भुन चुका है। ईद का दिन है, दावत है, तो उसमें जल्दी जल्दी मैं ये बना रही हूँ, इसलिए सॉरी अगर आपको वीडियो प्रॉपर नहीं लग रही है तो। और इसमें मैंने डाल दी गार्निश के लिए हरी मिर्चें। अब इस टाइम में ये मुझे ये रेडी लग रहा था तो मैंने इसमें हरी मिर्चें डाल दी हैं। और इसके बाद मैं आपको इसे सर्व करके दिखाती हूँ। इस टाइम रेडी हो चुका है। जी नाज़रीन, हमारा बहुत ही मज़ेदार mutton की कढ़ाई तैयार है जो कि बहुत बहुत मज़ेदार तैयार होती है। अगर आप इसे ऐसे ही बीफ में बनाएंगे तो भी ये बहुत ही मज़ेदार तैयार होगी, जो कि आप इसे नान के साथ ट्राई करें या रोटी के साथ, ये सब के साथ बहुत अच्छी लगती है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.